विन्धि छेत्र के यह पहिलव घेली न्यू चैनल में हम कनिस्तिवारी अपना पंचेन का सब जानेन का प्रडाम करी थे बड़ी खबर है सीधी से जहां पना पंचेन का बताया दी कि दूई नए कोरोना पॉस्टिव देर रात 12 बजे आई रिपोर्ट में पाएगे हैं जहां अपना पंचेन का बताया दी कि जमोरी सेगरान के एक यूवक जो सतना के अहिरगाव में सामिल होएगे रहें उनहीं के लड़ीका और मेहरिया जहूंगे कोरोना पॉस्टिव पाएगे हैं अपना पंचेन का बताया दी कि 31 वर्सी जो महिला हैं और एक साल के बच्चा है ज अन्य लोगन के रिपोर्ट अब एक रीवा मा लंबी थी और इनका रिपोर्ट जो है लड़ीकाव मेहरिया के रिपोर्ट जब रीवा से नहीं आय पाई तो सीधी के ट्रूनाट मसीन मा कराएगे और ट्रूनाट मा जब जाच भै तो हुआ कोरोना पॉस्ट उपाएगे यदि बात कीन जाए क्वुल एक ट्रूना के तयरह हुआ जोई चुका है जो बेहत एक बड़ा नंबर है कहें की सीधी के गलति के चलते आज जो हैं सीधीमा यहां जाय कराएं होई चुके हैं जो बेहद बड़ी खबर है यह सीधी खीतिर खबर एहु से है कि सीधी मां जाच की दाइरा है वह केवल तीस जाच हो पाबती और जो है ज्यादा जो सेंपल हो थे उनका रीवा भेजा जाते है रीवा से रिपोर्ट आवे मां 6-7 दिन लग जाते जोने के चलत नाम ले आए सकत है ऐसे आवश्यक्ता हिया है कि सरकार अभ्यान दे अव जो जिलन का आत्म निर्भर बनावाई के प्रयास करें कि प्रधान मंति नरेद मोदी आत्म भारत अभियान के बात कर रहा थे किन्तों जिले जब कोरोना जैसे वैसुक महमारी के दौर मां आत्म नि अब सीधी के माथा मां चिंता की लकीर ही और यह कहां जाय सकत है कि आज जो है रीवा से रिपोर्ट भारी तादात्म रिपोर्ट ही जाउने मां एक बड़ा बिसफोर्ट देखे कर मिल सकत है तो यह अपना पंचिर का देरबाबे करहों यह बेहत सतर्क होई के बाद